बिहार विधानसभा चुनाव 2025 से पहले बिहार में बदलाव का बयार जो है वो साफ नजर आ रहा है और बिहार जो है इस बार कहीं ना कहीं परिवर्तन की तरफ आंखें उठाए देख रहा है कि क्या इस बार सत्ता परिवर्तित होगा, क्योंकि बिहार में जो है कई तरीके से लोग परेशान हैं। जातिवाद, परिवारवाद और कई सारे मुद्दे हैं जिसके ऊपर आज तक बिहार में चुनाव होते आए हैं, लेकिन कुछ नए मुद्दे अब जो है वो सामने आ गए हैं और अगर उस मुद्दे पे चुनाव होता है तो बिहार में जितनी भी पुरानी पार्टियां हैं उनके सपने जो है वो चूर हो जाएंगे। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, बिहार क्यों परिवर्तन मांग रहा है और बिहार का वो नया चेहरा कौन होगा जो इन सभी पुरानी पार्टियों को ध्वस्त कर देगा, इस पूरी जानकारी से हम आपको रूबरू कराएंगे। लेकिन उससे पहले मेरा नाम है रजत और आप देख रहे हैं Janta Junction. मैं आपको बता दूं कि बिहार में अब परिवर्तन का लहर जो है वो साफ तौर पे देखा जा रहा है और वो इसलिए देखा जा रहा है क्योंकि हर एक पार्टी से बिहारवासी और बिहार की जनता जो है वो ऊब चुकी है। नया नाम जो आ रहा है वो है prashant kishor का। prashant kishor को यह माना जा रहा है कि बिहार में परिवर्तन की गूंज prashant kishor ही ला सकते हैं। वजह यह है कि prashant kishor इतने बड़े रणनीतिकार रहे हैं कि हर एक पार्टी को उनकी जरूरत पड़ी है, चाहे वो बीजेपी हो, आरजेडी हो, जेडीयू हो, हर एक के लिए उन्होंने चुनावी योजनाएं बनाई है और उसके बाद हर एक चुनावी योजना में वो सफल भी रहे हैं, यानी उनका भी स्ट्राइक रेट जो है वो शत प्रतिशत रहा है। जिसके साथ prashant kishor उसके साथ जीत, ऐसा वाला बात रहा है। और इस बार prashant kishor जो है फुल फॉर्म में है बिहार में। मैं आपको एक इंसिडेंट भी बता देता हूं कि prashant kishor जब मुंबई में गए थे और वहां के एक पार्टी को उन्होंने सपोर्ट भी किया था, वो पार्टी चुनाव जीत भी गई थी और उसके बाद prashant kishor ने कहा था कि भले हमें पैसा कम दीजिएगा, लेकिन अगर बिहारी मजदूर यहां पे मजदूरी करने आए तो थोड़ा बहुत उन्हें इज्जत जरूर दे दीजिएगा। उसके बाद prashant kishor की चर्चा जो है मीडिया के गलियारों में शुरू हो गई थी कि prashant kishor ने अपने पैसे और अपने फीस के बदले बस बिहारी मजदूरों की इज्जत मांगी है। और इस तरीके से prashant kishor धीरे धीरे करके बिहार के गलियारों में भी दिखाई देने लगे और एक छोटे से कस्बे से लेके बड़े तक, बड़े जिले तक prashant kishor पैदल yatra किए, पहुंचे, लोगों से बातचीत किए और लोगों से उनकी तकलीफें, उनकी जानकारियां भी जानी। और इसके अलावा उन्होंने एक अपील भी की कि इस बार का जो चुनाव होगा वो इस बात पे नहीं होगा कि कौन सी पार्टी उनकी पार्टी है, कौन सा परिवार उनका परिवार है, कौन सी जाति उनकी जाति है और कौन सी जाति का नेता उनका लीडर बनेगा, बल्कि इस बात पे होगा कि बिहार में परिवर्तन कैसे आएगा, बिहार में बदलाव कैसे आएगा, बिहार में फैक्ट्रियां कैसी लगेगी, बिहार में rozgaar जो है वो कैसे आएगा, बिहार में पलायन कैसे रुकेगा। इन सब मुद्दों को लेकर लोगों के पास पहुंच रहे हैं prashant kishor. लगातार लोगों से अपील कर रहे हैं कि इस बार आप जाति से उठ के वोट करें और इसी वजह से जो है prashant kishor लगातार लोगों से मिल रहे हैं, लोगों से बातचीत कर रहे हैं और ये बताता है कि prashant kishor एक बड़े परिवर्तन के ऊपर जो है वो काम कर रहे हैं। इस बार चुनाव में क्या होने वाला है ये किसी को पता नहीं, लेकिन ये बात बिल्कुल सही है कि आने वाले दिनों में prashant kishor का एक अपना दबदबा होगा और बिहार की राजनीति जो है वो prashant kishor के नाम से भी जानी जाएगी। मतलब prashant kishor ने पूरा पैटर्न जो है वो बदल दिया है। जिस पैटर्न पे आज तक चुनाव होते आया है बिहार में, उस पैटर्न को ही चेंज कर दिया है, उस पद्धति को ही इन्होंने हटा दिया है और इस बार नई पद्धति ला दी है, जहां पे बिहारवासी अब जाति से हट के कहीं ना कहीं बिहार को बेहतर बनाने के बारे में भी सोचेंगे, जहां पे बिहारवासी सिर्फ एक खास परिवार के बधुआ मजदूर मजदूरी करने से हट के बिहार में किस तरीके से कंपनियां और फैक्ट्री लगेगी इसके बारे में विचार कर रहे हैं। और जहां पे बिहारवासी जो है सिर्फ एक परिवार और एक समुदाय के पार्टी को सपोर्ट ना करके बल्कि पूरे बिहार को सपोर्ट कर रहे हैं। अब मैं आपको यह भी बता दूं कि prashant kishor जो है वो लगातार विजिट किए, लोगों की समस्याओं को जाना, बाढ़ में या फिर सूखेपन में हर एक दौर में मजबूती के साथ बिहार वासियों के साथ खड़े रहे, लोगों से जाके मिले। एक video में मैंने देखा कि बहुत ज्यादा पानी लगा था और उसमें prashant kishor जाके लोगों से मिल रहे हैं, बारिश बहुत तेज हो रही है और prashant kishor रुकने का नाम नहीं ले रहे। ये बात बताता है कि prashant kishor जो है वो बड़े परिवर्तन को दावत दे रहे हैं बिहार में। यानी बिहार जो है वो अब बदलने बदलने जैसा लग रहा है। बिहार जो वो पुराना पैटर्न था कि हम यादव हैं तो यादव को वोट देंगे, हम मुस्लिम हैं तो मुसलमान को ही नेता मानेंगे, हम कुशवाहा हैं तो कुशवाहा को ही सपोर्ट करेंगे, तो वो जो राजनीति रही है एम वाई की, लव कुश की, सवर्णों की, इनके नाम पे जो मलाइया चाटी गई है उसको बिल्कुल बदलने के फिराक में है prashant kishor. और हो सकता है आने वाले इस चुनाव में उसका खामियाजा हर एक पार्टी को भुगतना पड़े। यानी prashant kishor ने जिस तरीके से चुनावी रणनीति अपनी बनाई है इस बिहार के चुनाव में, वो भी खासा अलग है, पैटर्न पूरा पूरा अलग है, पद्धति बिल्कुल बदल गई है और अब जो चुनावी माहौल है वो भी बदलने के फिराक में है prashant kishor. बाकी इस खबर को लेके, इस जानकारी को लेके और आपको क्या लगता है, prashant kishor नए परिवर्तन के सूत्रधार भी बनेंगे बिहार में? तो कमेंट कीजिए और अपना विचार जो है हम तक जरूर पहुंचाइए। बाकी आप देख रहे हैं Janta Junction और मेरा नाम रजत है।